Hello everyone, ItsRealAK47 Match Prediction, जहां आपको देते हैं हर एक मैच की रिपोर्ट। तो गाइस आज बात करेंगे psl का मैच नंबर 11 कराची वर्सेस मुल्तान, और इस वीडियो में बताएंगे आपको कि कौन सी टीम के साथ आपको रहना है, कौन सी टीम जीतेगी। साथ ही इस मैच से रिलेटेड सारी जानकारी मिलेगी, जैसे कि pitch report, average score, ground किसको सपोर्ट करता है, बैटिंग को सपोर्ट करता है या बॉलिंग को सपोर्ट करता है, टॉस जीतने वाले यहाँ पे बॉलिंग करेगी या बैटिंग करेगी, वो सारा कुछ आपको हम यहाँ पे इसी वीडियो में बताएंगे। तो वीडियो को पूरा देखना है और बिना स्किप के देखना है। सबसे पहले बात करते हैं मैच प्रीव्यू की। तो मैच प्रीव्यू में टीम मुल्तान को एक शानदार स्टार्टअप मिला है, चार में से तीन मैच जीता है, एक मैच हारा है। इनके प्लेयर दिन पे दिन काफ़ी अच्छा परफॉर्मेंस कर रहे हैं, चाहे वो मिडिल ऑर्डर के हो चाहे ओपनर हो। देखा जाए तो इस टीम में काफ़ी अच्छी स्टेबिलिटी है, जैसे वो बॉलिंग हो या बैटिंग हो, या फिर मिडिल ऑर्डर में फिनिशर के तौर पर पोलार्ड, मिलर। बैटिंग में शान मसूद अच्छे लय में नहीं है, लेकिन उनके साथ रिजवान और रेले रुसो ये काफ़ी अच्छा परफॉर्मेंस दिखा रहे हैं और बैक टू बैक अच्छी बैटिंग कर रहे हैं। और ऐसा नहीं है कि इनके सिर्फ बैटिंग ही अच्छी है, बैटिंग के साथ साथ इनकी बॉलिंग भी काफ़ी शानदार है। बॉलिंग में इंसाउल्लाह जो psl का अभी सबसे ज़्यादा विकेट लेने वाले बॉलर हैं और एक अच्छी लय से बॉलिंग करते हैं। एवरेज इनका 140 रहता है, मतलब पेस है इनके बॉल में। और इनका साथ दे रहे हैं उसामा मीर, जो काफ़ी अच्छा स्पिन बॉलिंग कर रहे हैं, जिसकी वजह से पॉइंट टेबल पे टॉप पे चल रही है मुल्तान। तो गाइस अब बात करें टीम कराची की, तो टीम कराची भी एक अच्छी टीम है, बट इनको जीत उतना मिला नहीं है। टोटल चार मैच खेली है, चार में से तीन में इनको हार का सामना करना पड़ा है। वहीं लास्ट मैच इस्लामाबाद के खिलाफ इनको जीत मिला था और इनको थोड़ा सा मोमेंटम मिला है और उम्मीद है कि यही मोमेंटम के साथ आगे भी बढ़ेंगे और psl में अच्छा गेम दिखाएंगे। इमाद वसीम अच्छा परफॉर्मेंस दिखा रहे हैं, बैटिंग से भी बॉलिंग से भी, बट इनमें देखा जाए अगर टीम कराची में तो बॉलिंग भरी हुई है। बॉलिंग में है मोहम्मद आमिर, इमरान ताहिर, बेन कटिंग और इनके टॉप क्लास के बॉलर है आकिफ जावेद, जो अच्छे बॉलिंग करते हैं। तो ओवरऑल देखा जाए तो इनमें बॉलर ज़्यादा हैं। हालांकि लास्ट मैच में जेम्स विंस और मैथ्यू वेड ने काफ़ी अच्छा बैटिंग किया था और ओपनिंग में काफ़ी अच्छा बैटिंग करके एक अच्छा स्कोर दिया था, जिसके वजह से इस्लामाबाद के ख़िलाफ़ इनको एक बड़ी जीत मिली थी। तो उम्मीद रहेगा कि इस मैच में भी अगर इनका बैटिंग चल गया स्टार्टिंग में तो हो सकता है कि कराची एक अच्छा गेम दिखाए और ये मैच जीते। तो गाइस बढ़ते हैं अब पिच रिपोर्ट की तरफ। तो मैच नंबर 11 psl का Multan vs karachi जो खेला जाएगा मुल्तान स्टेडियम में, और ये मैच साढ़े छः बजे खेला जाएगा। मुल्तान का होम ग्राउंड रहेगा। लास्ट के पाँच मैच का परफॉर्मेंस देखा जाए दोनों टीमों का तो मुल्तान का बढ़िया है, क्योंकि मुल्तान पाँच में से तीन मैच जीता है और दो हारा है। वहीं कराची चार मैच हारा है, एक ही मैच जीता है, जो लास्ट अभी इस्लामाबाद से जीत के आ रही है। तो ओवरऑल देखा जाए तो मुल्तान काफ़ी ज़्यादा बेटर है कराची से। वहीं हेड टू हेड देखा जाए लास्ट के दस मैच में तो कराची पाँच मैच जीता है और चार मैच मुल्तान जीता है, एक मैच में नो रिजल्ट हुआ है। तो अगर हेड टू हेड में बात किया जाए तो कराची आगे है मुल्तान से। और यहाँ पे टॉस मैटर नहीं करेगा, क्योंकि यहाँ पे 75% जो पहले बैटिंग किया वो टीम जीता है और 25% जो पहले बॉल किया वो जीता है। इसका सबसे बड़ा रीज़न ये है कि मुल्तान का ग्राउंड एक बैटिंग फ्रेंडली ग्राउंड है और जो पहले बैटिंग करता है वो वहाँ पे ज़्यादा रन मारता है। फर्स्ट इनिंग का एवरेज स्कोर यहाँ का 171, सेकंड इनिंग का 144। तो देख सकते हैं आप लोग फर्स्ट इनिंग में ज़्यादा रन बनता है। वही हाईएस्ट स्कोर यहाँ का 210 है मुल्तान वर्सेस पेशावर, और मुल्तान नहीं मारा था। तो मुल्तान का ग्राउंड है, मुल्तान को होम ग्राउंड है, तो काफ़ी ज़्यादा सपोर्ट करेगा मुल्तान का ग्राउंड ये मुल्तान को। और रही बात इस ग्राउंड पे बॉलिंग की, तो बॉलिंग जो पेसर्स हैं वो ज़्यादा अच्छे बॉलिंग करते हैं इस ग्राउंड पे। पेसर्स ने यहाँ पे 85 विकेट लिया है, वही स्पिनर ने 30 विकेट। गाइस अगर देखा जाए दोनों टीम के कंपैरिजन में तो मुल्तान काफ़ी ज़्यादा स्टेबल है कराची से, क्योंकि उसके पास बॉलर भी है, बैट्समैन भी है। हालांकि कराची के पास भी एक अच्छा मोमेंटम मिला, लास्ट मैच जीत के आई है, तो उम्मीद रहेगा कि इस मैच में भी काफ़ी अच्छा दिखाए कराची।
गेम।
बट अपनी फाइनल टीम इस मैच में मुल्तान है और मुल्तान को सपोर्ट करेंगे हम लोग, और मुल्तान ये मैच जीत जाएगा आराम से कराची से। बट फाइनल अपडेट आपको टेलीग्राम पे मिलेगा, क्योंकि टॉस के बाद बहुत सारे ऐसे प्लेयर हैं जो नहीं खेलते हैं या फिर कोई कारण से उनको बैठाया जाता है, नए प्लेयर को चांस दिया जाता है, तो टीम चेंज हो जाती है। तो फाइनल अपडेट आपको टेलीग्राम पे मिलेगा, वो भी आफ्टर टॉस। तो जो लोग टेलीग्राम चैनल ज्वाइन नहीं किया, टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर लेना। टेलीग्राम का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा या फिर कमेंट बॉक्स में हम पिन कर देंगे, वहाँ से जा करके आप हमारे टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर सकते हैं। जो लोग ज्वाइन नहीं किए प्लीज़ आप ज्वाइन कर लो, क्योंकि फाइनल अपडेट आपको टेलीग्राम पे ही मिलेगा। और यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। मिलेंगे बहुत जल्द नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय, धन्यवाद।